कहानी स्टार्ट होती है एक घर से जहां पर रे रात को सोने की कोशिश कर रहा होता है। उसको बार बार उसके मन में एक आवाज सुनाई पड़ रही होती है जिससे कि वो सो नहीं पाता। फिर रे उठकर अपना फेवरेट गिटार बजाने लगता है ताकि उसे वो आवाज आनी बंद हो जाए और वो परेशान ना हो। गिटार बजाते टाइम रे काफी खुश नजर आ रहा था, लेकिन तभी गिटार की आवाज सुनकर उसकी माँ वहां पर आ जाती है। रे की माँ रे को आवाज लगाती है लेकिन वो नहीं सुनता और फिर उसकी माँ उस गिटार को अनप्लग कर देती है, जिस पर रे ये बोलता है कि उस आवाज को अवॉइड करने के लिए मैंने गिटार बजाया था क्योंकि उसको वो आवाज पसंद नहीं है। रे की माँ ये बोलती है कि अपने सामान को पैक करो और हॉस्पिटल वापस जाओ और मैं डैडी को बुला रही हूँ। अब रे के दिमाग में फिर से वही आवाज आने लगती है और उसके फेस पर गुस्सा दिखता है। और जैसे ही रे की माँ सीढ़ी के करीब आती है तो रे पीछे से अपने गिटार से उसको जोर से मारता है, जिसकी वजह से उसकी माँ की मौत हो जाती है। और इस दौरान घर का क्रॉस भी उल्टा हो जाता है, जो कि शायद किसी बुरी चीज का संकेत था। जिसके कुछ ही टाइम के बाद में रे के फादर वहां पर आते हैं और अपनी बीवी को मरा हुआ देखकर वो भी सुसाइड कर लेते हैं, लेकिन ऊपर से अब भी गिटार बजाने की आवाज आ रही थी। सो बेसिकली यहाँ पर रे के साथ कुछ ना कुछ दिक्कत जरूर थी। अब सीन चेंज होता है और हम जैसी नाम के पेंटर को देखते हैं जो कि एक बटरफ्लाई की पेंटिंग बना रहा होता है। फिर उसकी बेटी जोई आती है और दोनों पेंटिंग के बारे में डिस्कशन करने लगते हैं और फिर जैसी की वाइफ एस्ट्रिड भी वहां पर आ जाती है। जैसी एक नए घर को खरीदने वाला था जिसको कि आज सब देखने जाने वाले थे। तीनों कार में खूब मस्ती के साथ में उस घर को देखने जाते हैं, लेकिन स्ट्रेंज बात तो ये थी कि ये घर रे का था जिसके अंदर कुछ ही दिन पहले उसकी बहन की मौत हो गई थी, यानी कि स्टार्टिंग वाला सीन जो था वो इसी घर का था। तीनों इस घर को देखते हैं और उनको ये घर बहुत पसंद आ जाता है और ये घर उनके घर से दो गुना बड़ा था और पसंद तो आना ही था क्योंकि ये तो हॉलीवुड मूवीज में ऑब्वियस है। अब जैसी जिनसे घर खरीद रहा था वो उन्हें एक लड़की की सीढ़ियों से गिरकर मौत की बात बता देता है। ये घर उनको काफी कम प्राइस में मिल रहा था और घर काफी अच्छा भी था, जिसकी वजह से वो लोग इस बात को छोड़कर घर को खरीद लेते हैं। लाइक लिटरली इस घर के अंदर एक औरत की मौत हो गई है और आप उसके बारे में research भी नहीं कर रहे हो। ग्रेट। खैर इस घर में आते ही जैसी को आवाजें सुनाई देने लगती हैं कि बाय मी बाय मी, यानी कि मुझे खरीद लो। खैर अब दूसरी तरफ हमको रे कार चलाते हुए दिखाई देता है और वो एक होटल में जाता है और वहां पर रूम ले लेता है। अब जैसी और उसकी वाइफ अपने नए घर में बैठकर इस घर के बारे में बात करते हैं और फिर पूरे घर को सेटअप करने लगते हैं रहने के लिए। दूसरी तरफ रे होटल में गिटार बहुत ही लाउड वॉल्यूम में बजाता है। फिर वहां पर एक गार्ड आता है और उसे शांत रहने को बोलकर चला जाता है। जैसी अब जोई को स्कूल छोड़कर घर आता है और उसे भी रे के जैसे ही आवाज सुनाई पड़ती है। फिर जैसी ऊपर जाता है और एक पोस्टर को दीवार से हटाता है। उस जगह पर क्रॉस का निशान बना हुआ था।
फिर जैसी स्टूडियो में जाता है और वहां पर वो उल्टे क्रॉस की पोस्टर बनाने लगता है, एकदम वैसा ही जैसा कि मूवी की स्टार्टिंग में दिखाई दिया था। और जब तक उसकी वाइफ वहां पर नहीं आ जाती वो उस पोस्टर को बनाता ही रहता है। जैसी की वाइफ एस्ट्रिड घर आते ही पहले जोई से मिलती है और स्कूल के पहले दिन के बारे में पूछती है। फिर एस्ट्रिड को यह पता चलता है कि जैसी अब भी पेंटिंग बना रहा है। उसके बाद में एस्ट्रिड वहां पर जाती है और जैसी को पुकारती है, लेकिन वो नहीं सुनता। फिर वो चिल्ला देती है और तब जैसी का ध्यान एस्ट्रिड पर जाता है और हम साफ साफ देख पाते हैं कि जैसी ने उल्टे क्रॉस का पोस्टर बनाया हुआ था। तभी दरवाजे पर कोई आता है और जोई तेजी से नीचे जाती है और गेट खोल देती है और सामने में रे होता है। अब तभी रे के दिमाग में भी वही आवाज फिर से सुनाई पड़ रही थी और फिर वो जोई के हाथ में बने हुए गिटार के टैटू को देखने लगता है। रे उसको बताता है कि उसके पास भी यही गिटार है, जिस पर जोई ये बोलती है कि ये उसका फेवरेट है लेकिन वो इसे अफोर्ड नहीं कर सकती। तभी वहां पर जैसी और एस्ट्रिड आ जाते हैं। तब रे बोलता है कि वो घर आना चाहता है, ये घर उसके मम्मी पापा का है। फिर एस्ट्रिड अफसोस जताती है, जिस पर रे बोलता है कि मुझे वो लोग गिटार लाउड बजाने नहीं देते थे। उसका कहना था कि तुम्हें ये घर छोड़ना पड़ेगा। जिसके बाद में जैसी गेट बंद कर देता है और पुलिस बुलाने की धमकी देता है और रे वहां से चला जाता है। फिर रे डायरेक्ट अपने रूम पर आता है और डेविल से जुड़ी हुई चीजें टीवी पर देखने लगता है। अब अगली सुबह जोई ये देखती है कि रे ने उसके फेवरेट गिटार को घर के बाहर छोड़ दिया है। वो ये देखकर बहुत खुश होती है और फिर जोई जैसी के साथ स्कूल चली जाती है। जैसी अब आर्ट गैलरी में जाता है जहां पर जैसी का पोस्टर पहले भी रिजेक्ट हो चुका था, लेकिन वो किसी तरह से वहां के मैनेजर को मनाता है और बोलता है कि ये पिछले वाले से बहुत ही अलग और यूनिक है। जैसे ये बोलता है कि ये पेंटिंग ऐसा है जैसे कि ये उसके अंदर हो और ये पेंटिंग कैसे बनी उसे अच्छे से याद भी नहीं है। फिर वो मैनेजर पेंटिंग को देखती है और बोलती है कि मैं देखती हूँ कि क्या कर सकती हूँ। फिर हम रे को कार में बैठकर कैंडी खाते हुए देखते हैं। रे की नजर तभी ग्राउंड में खेल रहे कुछ बच्चों पर पड़ती है। दूसरी तरफ जैसी घर में बैठकर अगली पेंटिंग के बारे में सोचता है और उसके दिमाग में भी कुछ आवाजें आने लगती हैं और वो पेंटिंग बनाने लगता है। तभी रे वापस से ये देखता है कि बॉल झाड़ियों में चली जाती है और उसके पीछे एक बच्चा जाता है और इतने में ही रे दूसरे बच्चे के सर पर स्टोन से मारकर उसे वहां से ले जाता है। फिर हम देखते हैं कि जैसी ने उसी बच्चे की पेंटिंग बनाई हुई थी जिसे कि रे ने अभी अभी किडनैप किया था। उसके बाद में जैसी बाहर निकलता है और वो देखता है कि अंधेरा हो गया है। जैसी अब जल्दी से भागता है और कार लेकर जोई को लाने स्कूल जाता है, जिसको लाना वो भूल गया था। जैसी देखता है कि जोई वहीं पर बैठी हुई थी और उसका इंतजार भी कर रही थी। वो उसे काफी नाराज रहती है, लेकिन जैसी उसे सब कुछ बताता है और वादा करता है कि वो दोबारा ऐसा कभी नहीं करेगा। जिसके बाद में जोई भी उसको माफ कर देती है और दोनों घर निकल जाते हैं। दूसरी तरफ रे को दिखाया जाता है जो कि किडनैप किए हुए बच्चों को रूम पर लेकर आया था। टीवी के ऊपर अभी भी डेविल से जुड़ी हुई चीजें चल रही थी। फिर वो उस बच्चे को मार देता है और उसकी बॉडी के टुकड़े टुकड़े कर देता है। तभी हम जैसी को देखते हैं जो कि उस पेंटिंग को आगे बना रहा था, जिसमें अब बहुत सारे बच्चे थे और उसमें उसकी बेटी भी थी जो कि आग में जल रही थी।
जेसी को पता नहीं था कि उसने पेंटिंग में क्या बनाया था। तभी एस्ट्रिड वहां पर आ जाती है और उसका ध्यान इस तरफ लाती है, जिसके बाद में जेसी बोलता है कि उसे नहीं पता कि उसने ये कैसे बना दिया। अब एस्ट्रिड इस पेंटिंग को डिस्ट्रॉय करने के लिए बोलती है, लेकिन जेसी मना कर देता है और बोलता है कि ये पेंटिंग अभी पूरी नहीं हुई है। जेसी आगे बताता है कि मैं इस पेंटिंग को अंदर फील कर सकता हूँ, जैसे कि ये सब मेरे अंदर हो, लाइक उसकी फीलिंग्स। सीन अब चेंज होता है और हम रे को देखते हैं, जो कि एक सूटकेस में उस बच्चे के टुकड़ों को भरकर ठिकाने लगा रहा होता है। फिर रे एक जगह पर गड्ढा खोदता है जिसमें कि पहले से ही बहुत सारे सूटकेस होते हैं, मतलब कि रे ने पहले भी और बच्चों को मारा है। दूसरी तरफ जेसी को फिर से अपनी बेटी की विजन्स आने लगते हैं और फिर वो स्टूडियो में जाकर पेंटिंग को डिस्ट्रॉय करने लगता है, लेकिन उसे फिर से वही आवाज सुनाई पड़ती है, जिसके बाद में वो पेंटिंग को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाता, बल्कि वो पेंटिंग को खत्म करने की जगह उसको पूरा करने लगता है। फिर रे जोई के बिस्तर में आकर सो जाता है और बोलता है कि वो तुम्हें मारने के लिए बोल रहा है, लेकिन मैं तुम्हें नहीं मारूंगा क्योंकि तुम स्पेशल हो। आवाज सुनकर जोई की आंखें खुल जाती हैं और वो उसे देखकर जोर जोर से चिल्लाने लगती है। जोई की आवाज सुनकर एस्ट्रिड वहां पर आती है और फिर रे एस्ट्रिड को धक्का देकर वहां से भागने लगता है। दरवाजे पर वो जेसी से भी टकराता है, लेकिन वो उसे भी मारकर भाग जाता है। जिसके बाद में जेसी अपनी फैमिली के साथ में जाकर पुलिस स्टेशन के अंदर कंप्लेंट करता है और वहां के जो पुलिस ऑफिसर होते हैं वो उन्हें उनके घर का लॉक चेंज करने की सलाह देते हैं, क्योंकि इससे पहले ये रे का घर था। जिसके बाद में जेसी को सिक्योरिटी दी जाती है। जोई यहाँ पर बहुत डरी हुई थी और एस्ट्रिड उसको संभाल रही थी। जेसी खिड़की के बाहर देख रहा था, फिर उसे चार सींग वाली बकरी, जोई और रे की विजन्स आने लगते हैं। फिर अगली सुबह जेसी जोई को स्कूल जाने से मना कर रहा था, लेकिन जोई ये बोलती है कि स्कूल घर से ज्यादा सेफ है और फिर जेसी अपनी बेटी को स्कूल पहुंचा देता है। और तभी उसको उस आर्ट गैलरी से कॉल आता है और उसको ये पता चलता है कि उसकी पेंटिंग अप्रूव हो गई है। फिर मैनेजर बोलती है कि बॉस उससे मिलना चाहते हैं आज तीन बजे। जेसी उसे मना कर देता है क्योंकि उस समय वो अपनी बेटी को लेने जाने वाला था, तो उन लोगों ने दो बजे का टाइम फिक्स किया। अब दो बजे बॉस पेंटिंग देखने आते हैं और उस बच्चे वाली पेंटिंग उनको बहुत पसंद आती है। बॉस यहाँ पर एक वाइन भी लेकर आया था, जिसे पीते हुए वो दोनों आगे की चीजों पर डिस्कशन करने लगते हैं। फिर जेसी मीटिंग को बीच में ही रोक देता है क्योंकि उसको अपनी बेटी को लेने जाना था और वो अपनी बेटी से किया हुआ वादा तोड़ना नहीं चाह रहा था। जेसी कार लेकर निकलता है, लेकिन रास्ते में ही कार के टायर फट जाते हैं और फिर जेसी एस्ट्रिड को कॉल करता है, लेकिन उसे कॉल भी नहीं लगता। उसे फोन पर फिर से वही आवाजें सुनाई देने लगती हैं। उसके बाद में जेसी तेजी से दौड़ते हुए जोई को लेने जाता है, लेकिन जेसी स्कूल पहुंचकर जोई को खोजता है, बट वो कहीं पर भी नहीं मिलती। फिर सीन चेंज होता है और हम ये देखते हैं कि रे ने जोई को भी किडनैप कर लिया है और उसे भी वो अपने रूम पर ले जाता है, जिसका मतलब ये है कि वो उसको भी मारने वाला था। फिर रे अपने कपड़े बदलने लगता है। उसके बाद में जोई किसी तरह से अपने बड़े नाखून से टैप को काट कर बाथरूम की खिड़की से भाग जाती है।
जोई यहाँ से भागकर सीधा पुलिस स्टेशन जाती है, जिसके बाद में जैसी और एस्ट्रिड को भी वहां पर बुला लिया जाता है। अब एक पुलिस ऑफिसर जैसी को अपने साथ ले जाता है, जहां पर जैसी को रे के पुराने फाइल्स दिखाए जाते हैं। जैसी को पता चलता है कि जब रे 12 साल का था उस समय 9 साल की बच्ची को भी उसने मारने की कोशिश करी थी, लेकिन पुलिस ने उसको पकड़ लिया था। जिसके बाद में रे 20 सालों तक मेंटल हॉस्पिटल में भी रहा था और फिर कुछ दिन पहले ही वो घर लौटा था। जैसी ने ऑफिसर से पूछा कि रे ने ऐसा क्यों किया था, इसके पीछे कोई रीजन था भी या फिर नहीं। जिसके बाद में ऑफिसर रे का बयान उसको पढ़वाता है, जिसमें यह लिखा हुआ था कि मुझे उसे बच्चे खिलाने पड़ेंगे क्योंकि बच्चे उसकी कैंडी हैं। यहाँ पर डेविल के बारे में बात करी जा रही थी और इसलिए ही इस मूवी का नाम डेविल्स कैंडी है। खैर जैसी को अब अपनी फैमिली के साथ में घर जाने के लिए बोला जाता है और उसके घर के बाहर दो पुलिस ऑफिसर्स को सिक्योरिटी के लिए लगा दिया जाता है। दूसरी तरफ हम रे को देखते हैं जहां पर वो शॉप से फ्यूल और लाइटर खरीद रहा था। जैसी अब घर आता है और फिर वो स्टूडियो के अंदर जाता है जहां पर उसे वही आवाजें सुनाई देती हैं, लेकिन इस बार वो हिम्मत करके किसी तरह से उस पेंटिंग को डिस्ट्रॉय कर देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं एस्ट्रिड जोई को संभाल रही थी, फिर बाहर से कार की आवाज और पुलिस के चीखने की आवाज सुनाई पड़ती है। एस्ट्रिड गेट खोलती है और वो देखती है कि रे वहां पर आ गया है और दोनों पुलिस गाड़ियों के बीच में फंसा हुआ है। फिर रे स्टोन उठाकर उन दोनों पुलिस को मारता है और गन ले लेता है उनसे, और तभी वो हवा में फायर करने लगता है, जिसके बाद में जैसी भी एस्ट्रिड और जोई के पास में आ जाता है। जैसी अब एस्ट्रिड को गेट बंद करने के लिए बोलता है और फिर वो खुद को एक डंडा लेकर गेट के पास बैठ जाता है। रे जैसे ही गेट के पास में आता है जैसी उस पर हमला करता है, लेकिन उससे पहले ही रे चारों तरफ गोलियां चलाने लगता है, जिससे कि जैसी वहां से भागने लगता है, लेकिन उसे फिर भी एक गोली लग जाती है और फिर जैसी वहीं जमीन पर गिर पड़ता है। अब जिस रूम के अंदर एस्ट्रिड और जोई बंद थी, रे उस रूम के लॉक को गोली मारकर तोड़ देता है। फिर रे एस्ट्रिड को भी गोली मार देता है। तभी रे बाहर फ्यूल और लाइटर लेने जाता है, लेकिन तब तक एस्ट्रिड किसी तरह से वहां पर आ जाती है, यानी कि वो मरी नहीं थी। और फिर रे एस्ट्रिड को शूट करने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी गन खाली हो गई थी। रे अब सीढ़ी पर फ्यूल गिराते हुए जोई को ऊपर ले जाता है और फिर उस पर आग लगा देता है। अब एस्ट्रिड जैसी को उठाने की कोशिश करती है, जिसके बाद में जैसी को होश आता है और उसके बाद जैसी एस्ट्रिड को घर से बाहर भेज देता है। अब बाहर से जैसी सीढ़ी लगाता है और जोई के रूम तक पहुंच जाता है। जैसी ये देखता है कि रे ने चारों तरफ आग लगा रखी है और बीच में वो जोई को लेकर बैठा हुआ है। ये सीन एकदम वैसा ही था जैसा कि उसने पेंटिंग में बनाया था। जोई अपने पापा को आता देखकर रे के हाथ को काट लेती है और एक तरफ भाग जाती है। फिर रे और जैसी में फाइट होने लगती है, जिसके बाद में रे जैसी को धक्का देकर जोई की तरफ बढ़ने लगता है, जिसके बाद में जैसी रे के गिटार से उसको मार देता है। उसके बाद में वहां पर रखा हुआ फ्यूल का डब्बा जो होता है वो फट जाता है, लेकिन उससे पहले ही जैसी जोई को लेकर खिड़की से बाहर निकल जाता है। वहां से निकलने के बाद में फिर से जैसी को कुछ विजन्स आते हैं, जिसके बाद में वो वहां से कुछ दूर जाकर गड्ढा खोदता है और ये वही जगह थी जहां पर रे बच्चों को ठिकाने लगाया करता था और उसे बहुत सारे सूटकेस वहां पर मिलते हैं और फिर सुबह हो जाती है। अब सुबह होने से पहले ये पता चलता है कि अब डेविल का खात्मा हो गया है, क्योंकि रे के जरिए ही डेविल यहाँ पर सबको मार रहा था।
बेसिकली रे जो था ना वो डेविल के द्वारा पजेस हो गया था और इसलिए ही उसने बच्चों के सोल की जो बलि थी वो डेविल को दे दी। अब या फिर ये भी हो सकता है कि वो मेंटली सिक था और सबको ऐसे ही मार रहा था, लेकिन मुझको यहाँ पर डेविल पोजेशन वाला केस ज्यादा लगता है। खैर अब जैसी ने रे के रूप में डेविल को पीट पीट कर उसके ही गिटार से उसको मार दिया था और इस कहानी के अंदर डेविल और बच्चे की कहानी दिखाई जाती है जिसके अंदर डेविल बच्चे को कैंडी की तरह खाया करता था, यानी कि उनके सोल्स को। और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी द डेविल्स कैंडी मूवी की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।